दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरह से Instagram में एक प्रोफेशनल आईडी बना सकते हैं और Instagram से आप अच्छा खासा अमाउंट में पैसा जनरेट कर सकते हैं। आप किस तरह से Instagram में पैसा जनरेट कर सकते हैं, इस पर मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप चाहें तो उसको भी देख सकते हैं। और उसके पहले आप ये देख लें कि आप किस तरह से Instagram में अकाउंट बना सकते हैं, क्योंकि Instagram में ऐसे बहुत सारे आपको ढेरों सारे वीडियोस मिल जाएंगे यूट्यूब पर जिसमें बताया गया है कि Instagram में आप किस तरह से अकाउंट बना सकते हैं। उन लोगों ने सिर्फ इतना ही बताया है कि जीमेल आईडी से आपको लॉगिन कर लेना है या फिर फ़ोन नंबर से, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं बताया। बट मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से आप एक प्रोफेशनल Instagram अकाउंट बना सकते हैं, जिस तरह से प्रोफेशनल मॉडल बनाते हैं या फिर कोई एक्टर एक्ट्रेस बनाती है, उस तरह से मैं बताने वाला हूँ कि किस तरह से आपका प्रोफाइल दिखने वाला है, अच्छा दिखेगा, और किस तरह से आप ब्रांड को प्रमोट करेंगे, ये सारा चीज़ आपको यहाँ मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले आपको Instagram का एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा गूगल प्ले स्टोर से, उसको डाउनलोड कर ले। डाउनलोड करने के बाद ये Instagram का एप्लीकेशन कुछ इस तरह से नज़र आता है, इसे ओपन कर लें। ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस आपको नज़र आएगा। यहाँ पर लॉगिन विथ फेसबुक कहेगा, आप या तो फेसबुक से लॉगिन कर सकते हैं या फिर sign up with Gmail address या फिर फ़ोन नंबर। तो चलिए मैं जीमेल आईडी से कर लेता हूँ। यहाँ आप अपना फ़ोन नंबर डाल सकते हैं या फिर ईमेल से भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ ईमेल से डाल देता हूँ। हमारा जो चैनल का ईमेल है मैं वही डालूँगा। सो मैंने ईमेल एड्रेस डाल दिया है। अब नेक्स्ट पे क्लिक कर लेते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ फुल नेम डालना है, तो मैं अपने चैनल का ही नाम डालूँगा। सो यहाँ पर ऑप्शन देता है continue with syncing sync contact या फिर कंटिन्यू विदाउट सिंकिंग कॉन्टैक्ट। अगर आप कॉन्टैक्ट देना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं कंटिन्यू विथ सिंक कॉन्टैक्ट से, कॉन्टैक्ट से। और इसमें अगर आप कॉन्टैक्ट नहीं देना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं। चलिए मैं इससे क्लिक कर लेता हूँ और यहाँ से फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर लें। सो मैंने क्लिक कर लिया है। अब ये हमारा Instagram में अकाउंट बन चुका है, मीन्स ये बेसिक अकाउंट बन चुका है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से एडिट वगैरह कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आप क्लिक कर लें I am not a robot. उसके बाद यहाँ वेरिफिकेशन है, वेरीफाई कर लें, माउंटेन और हिल। सो ये है माउंटेन है, माउंटेन है, हिल है, ये सारी चीज़ें वेरीफाई कर दिया मैंने। So I am not a robot, इस ये वेरीफाई हो चुका है। इस पर नेक्स्ट करते हैं। यहाँ फ़ोन नंबर मांग रहा है ताकि फ़ोन नंबर से आपको वेरीफाई करेगा।
अब जो फ़ोन नंबर आप वहाँ डालेंगे वहाँ पर आपको एक वेरिफिकेशन कोड रिसीव होगा आपके फ़ोन नंबर पर। उस फ़ोन नंबर को डालकर यहाँ आप वेरीफाई कर लें, उसके बाद कंफर्म पर क्लिक कर लें।
आपका Instagram आईडी बन चुका है। आप चाहें तो लोगों को फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन गिवन रहेंगे। सो आप चाहें तो इन लोगों को फॉलो कर सकते हैं। चलिए मैं कुछ लोगों को फॉलो कर लेता हूँ, जैसे इन लोगों को फॉलो कर लिया।
अब मैं दिखा देता हूँ ओपन करने के बाद कैसा दिखता है। तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने ओपन किया इंस्टाग्राम तो इस तरह से कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नज़र आएगा इंस्टाग्राम में। यहाँ से आप लाइक कर सकते हैं फ़ोटोज़ को, फ़ोटोज़ देख सकते हैं, वीडियोज़ देख सकते हैं लोगों के जो लोग पोस्ट करते हैं, ये सारा चीज़ इस पर आप देख सकते हैं। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से इंस्टाग्राम को एक प्रोफेशनल इंस्टाग्राम आईडी बना सकते हैं।
अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से अपना इंस्टाग्राम आईडी बिल्कुल प्रोफेशनल लुक दे सकते हैं अपने इंस्टाग्राम आईडी को। तो ये देखिए, ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है जो मैंने ओपन कर लिया है। सो आप चाहें तो इसमें फॉलो भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जैसे अगर आप नया अकाउंट बनाएंगे तो नया में ये सारे फीचर्स आपको देखने को नहीं मिलेंगे, इसलिए मैं उस पर नहीं दिखा पा रहा हूँ, इसलिए मैंने अपना खुद का इंस्टाग्राम आईडी ओपन किया हुआ है। और नया में आपको ये सारे फीचर्स नहीं मिलेंगे, कुछ दिन पुराना हो जाएगा, कुछ लोगों को आप फॉलो कर लेंगे, उसके बाद ये सारे फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले आपको अपना अकाउंट में चले जाना है। माय अकाउंट में जाने के बाद यहाँ आपको अपर साइड राइट कॉर्नर पर थ्री लाइन नज़र आएंगे, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आपको सेटिंग का ऑप्शन नज़र आएगा, यहाँ पर क्लिक कर लें और यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ अकाउंट में आपको चले जाना है। जैसे ही आप, आप अकाउंट में जाएंगे तो अकाउंट में जाने के बाद ब्रांड कॉन्टैक्ट टूल का ऑप्शन मिलेगा, उस पर क्लिक कर लें और यहाँ पर जो भी ऑप्शन मिलेगा वहाँ आपको इनेबल कर लेना है सारे ऑप्शंस को, ठीक है। सो मैंने ये पहले ही इनेबल कर रखा है इसलिए मेरे को अभी नहीं दिख रहा है। सो इनेबल कर ले। इनेबल करने के बाद ये सारा हो जाएगा। उसके बाद फिर अगर आप कोई ब्रांड हैं या फिर आप कोई मॉडल हैं, एक्ट्रेस हैं, कुछ भी हैं, सो उसके लिए आपको क्या करना है, अगर आप वेरिफिकेशन बैच चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर रिक्वेस्ट वेरिफिकेशन पर क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद ये सारा फॉर्म फिलअप करने को आ जाएगा, जिसमें आपका ये यूज़र नेम है, आपका फुल नेम यहाँ पर डालें, नोन एज किस नाम से आप जाने जाते हैं, क्या आपका पहचान है, सो यहाँ पर आप फिलअप कर लें। उसके बाद फिर आप कैटेगरी सेलेक्ट कर लें कि कौन सा कैटेगरी में आप आते हैं, मीन्स आप मीडिया के हैं या फिर स्पोर्ट्स से हैं, गवर्नमेंट पॉलिटिक्स हैं, म्यूजिशियन हैं या म्यूज़िक से रिलेटेड, फैशन से related, entertainment, blogger, influencer, business brand, organisation या अदर, या जो भी कुछ है यहाँ से आप सेलेक्ट कर लें। ओके, उसके बाद फिर यहाँ पर सेंड कर दें तो कुछ दिनों के बाद आपको वेरिफिकेशन बैच मिल जाएगा। ये सारी चीज़ हो जाने के बाद आपका अकाउंट किस तरह से दिखेगा मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। जैसे आप कोई भी किसी का भी इंस्टाग्राम अकाउंट ओपन करेंगे तो इस तरह से नज़र नहीं आएगा जिस तरह से मेरा नज़र आता है। चलिए मैं आपको कुछ चीज़ें दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको फिर से थ्री लाइन पर जाना है और ये यहाँ आपको इनसाइट का ऑप्शन मिलता है। सो ये इनसाइट का ऑप्शन फ़िलहाल आपको नज़र नहीं आएगा जैसे ही आप क्रिएट करेंगे। वो जो मैंने आपको प्रोसेस बताया वो सारा प्रोसेस करने के बाद, वेरिफिकेशन वाला प्रोसेस नहीं, उससे उसके बाद जो बताया, उससे पहले जो बताया वो सारा चीज़ करने के बाद यहाँ आपको दिखने लगेगा इस तरह से कि कितने लोग आपके साइट पर रीच कर रहे हैं, कितना पोस्ट आपने लाइक किया, शेयर किया, या फिर आपके कितना रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। ये सारी चीज़ें एक्टिविटीज़ वगैरह दिखाएंगे, ऑडियंस दिखाएंगे, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिखने लगेंगी। जैसे ये आप मेरा ऑडियंस देख सकते हैं, जहाँ ज़्यादातर ऑडियंस जो है मेरे वो मेरे बोकारो स्टील सिटी से दिख रहे हैं, और उसके बाद फिर कुछ ऑडियंस हैं गुवाहाटी से, फिर हैदराबाद से, मुंबई से, जमशेदपुर से। इस तरह से यहाँ पर आपको ऑडियंस दिखेंगे। बट अगर आपका नॉर्मल इंस्टाग्राम अकाउंट है तो वो आपको नहीं दिखेगा। यहाँ एज रैंक भी देख सकते हैं, किस एज के लोग आपके पोस्ट को देख रहे हैं या लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं। तो मेरे जो पोस्ट देखने वाले सबसे ज़्यादा हैं वो 25 से 34 ईयर के उम्र के लोग हैं ज़्यादातर। उसके सॉरी एटीन से eighteen to twenty four year के उम्र के लोग ज़्यादातर हैं। उसके बाद फिर 25 टू 24 ईयर ओल्ड के ज़्यादातर हैं। और इसमें मैन है, वुमेन है, वो सारा चीज़ आप देख सकते हैं। तो मेरे ज़्यादातर मैन ही हैं। और इस तरह से जेंडर का रेशियो देख सकते हैं कितना 69% मेरे मैन विजिट करते हैं, उसके बाद फिर 4% मेरे वुमेन विजिट करते हैं। और ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आवर में कितने आवर विजिट किए गए हैं। ये सारी चीज़ें मतलब डिटेल्स देख सकते हैं। इतना अच्छा तरीके से आपको वैसे नहीं मिलेगा अगर आपका सिंपल अकाउंट है तो। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने इंस्टाग्राम के अकाउंट को प्रोफेशनल लुक दे सकते हैं अगर आप चाहें तो। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और इस तरीके के और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।